बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन. आज आपसे शेयर करूंगी बिल्कुल केएफसी स्टाइल chicken wings की रेसिपी जो ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी होंगे। तो ऊपर से आप इनके क्रम्स चेक करें कितने ज़बरदस्त बनकर तैयार हुए हैं, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं ऊपर से और मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, अंदर से ये देखिए कितने सॉफ्ट हैं और जूसी हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे पूरी उम्मीद है आपके घर वालों को, स्पेशली आपके बच्चों को तो ये ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए फिर वक्त ज़ाया किए बगैर इन बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार से chicken wings को घर में बनाना सीखते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले मैंने यहाँ पर chicken के wings ले लिए हैं एक किलो। अच्छा, wings हो गए या chicken हो गई, उसमें ख़ास किस्म की स्मेल होती है, उसको ख़त्म करना होता है और उसके साथ ही जब हम इसको फ्राई करते हैं ना तो उसमें फ्राई करते हुए ब्लड निकलना शुरू हो जाता है। तो इस मसले को हल करने के लिए हमने क्या करना है, इसकी मैरिनेशन करनी है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो से तीन खाने के चम्मच जो है ना सफ़ेद सिरका ले लिया है और साथ ही इसके अंदर मैं डाल दूँगी पानी। पानी हमने इतना ऐड करना है कि wings जो है ना वो इस पानी में डिप हो जाएँ। उसके बाद हम इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। मिक्स करने के बाद जो है ना हम इसको कवर करेंगे और तकरीबन आधे घंटे के लिए ना इन wings को मैं छोड़ दूंगी इस सिरके वाले पानी में, ताकि इसके अंदर जितना भी ब्लड है वो भी निकल जाए और इसकी स्मेल भी ख़त्म हो। तो तकरीबन आधा घंटा हो गया था chicken wings को रखे हुए इस सिरके वाले पानी में। तो अब ये देखिए इसका जो है ना काफ़ी हद तक ब्लड निकल आया है। यहाँ पर देखिए पानी जो है आपको नज़र आ रहा होगा ब्लड वाला, और chicken ने भी अपना कलर जो है ना वो चेंज कर दिया। बस इस टाइम पे आकर ये पानी हम गिरा देंगे और chicken को है ना दो से तीन पानियों में अच्छी तरह से धो के मैं छन्ने में रख दूंगी। तो यहाँ पर देखिए chicken wings को मैंने अच्छी तरह से धो लिया था और छन्ने में रख दिया था। एक्सेस पानी सारा इसका निकल गया है और ये अब ड्राई हो गई है। तो बस अब इसकी हमने मैरिनेशन करनी है। तो मैरिनेशन के लिए सबसे पहले दो खाने के चम्मच इसके अंदर मैं दही ऐड करूँगी और आप देख रहे हैं मैं गाढ़ा वाला दही इस्तेमाल कर रही हूँ और आपने भी गाढ़ा वाला ही दही यहाँ पर यूज़ करना है। उसके बाद यहाँ पर नमक मैंने एक टीस्पून ऐड किया, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। साथ ही एक ही टीस्पून मैंने इसके अंदर chicken पाउडर ऐड किया है। एक चाय का चम्मच इसके अंदर जाएगा मस्टर्ड पाउडर, एक चाय का चम्मच मैंने काली मिर्चों का पाउडर ऐड किया है, एक चाय का चम्मच इसके अंदर लाल मिर्चों का पाउडर जाएगा। साथ ही यहाँ पर एक चाय का चम्मच मैंने ऐड किया है लहसुन पाउडर और आधा चाय का चम्मच इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ अदरक पाउडर। अच्छा, अगर आपके पास लहसुन और अदरक का पाउडर मौजूद नहीं है ना तो आप पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस अब सारे मसालों को ना chicken wings के ऊपर हम बहुत अच्छी तरह से लगा देंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह मैंने सारे मसालों को जो ना chicken के wings के ऊपर कोट कर दिया। तो बस अब इसको कवर करते हैं और एक से डेढ़ घंटे के लिए ना हम इसको मैरिनेट होने के लिए छोड़ देते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप ज़्यादा टाइम के लिए भी रख। तो यहाँ पर तकरीबन डेढ़ घंटा हो गया था chicken wings को मैरिनेट किए हुए, तो ये अच्छे से मैरिनेट हो गए हैं। यहाँ पर प्लेन फ्लावर यानी कि मैदा ले लिया मैंने और यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर का पानी ले लिया मैंने।
अब एक बार दोबारा से chicken wings को मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी ताकि एक जैसे मसाले इनके ऊपर लग जाएँ। तो मिक्स करने के बाद हम एक एक करके chicken wings लेंगे और इस मैदे के ऊपर रख देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब ड्राई हाथ से जो है ना मैं मैदा इसके ऊपर अच्छी तरह से प्रेस करते हुए लगाऊंगी और अच्छी तरह से छटक करना इसको पानी के अंदर डाल दूंगी। कुछ सेकंड के लिए पानी में रहने दूंगी और फिर अच्छी तरह से पानी से निकाल कर मैदे में डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से प्रेस करते हुए हमने ये सारा जो मैदा है ना दोबारा से इसके ऊपर लगाया और अब हाथों की मदद से इस तरह से मैदे में इसको रोल कर रही हूँ। कुछ देर रोल करने के बाद जो है ना एक एक करके चिकन विंग को हम इस तरह से पकड़ेंगे और इसको अच्छी तरह से छटक लेंगे। जितना अच्छा छटकेंगे ना उतने अच्छे क्रम्स बनेंगे, ये देखिए इस तरह से। तो बाकी के chicken wings को भी मैं इसी प्रोसेस से जो है ना ये मैदा लगा दूंगी, उसके बाद हम इनको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने पैन में ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। अब एक एक करके chicken wings हम इसके अंदर ऐड करेंगे। अच्छा, आपने ना chicken wings जब डालने हैं ना तो उसके बाद इसको छेड़ना बिल्कुल नहीं है। जैसे ही वो सेट हो जाएंगे ना एक तरफ से, उसके बाद हम इसकी साइड जो है ना वो चेंज करेंगे और दूसरी साइड से भी हम इनको गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए chicken wings हमारे दोनों साइड से बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं, बहुत ही अच्छे से इनके ऊपर क्रम्स बने हैं और कलर भी बहुत अच्छा आ गया है इनके ऊपर। तो बस अब मैं क्या करूँगी, इनको एक एक लूँगी और इस स्ट्रेनर में डालूंगी ताकि इनका एक्सेस ऑयल है वो निकल जाए। बाकी के भी मैं इसी तरह से फ्राई करके आपको प्लेट आउट करके दिखाती हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए कितने ज़बरदस्त से हमारे chicken wings जो है वो बनकर तैयार हुए हैं। ऊपर से बहुत ज़्यादा अच्छे इसके ऊपर क्रम्स बने और अंदर से ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बने हैं। तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हैं और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, जूसी हैं। तो आपने ज़रूर ट्राई करने और ट्राई करके मुझे बताना ज़रूर है कि मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।